Hello everyone and welcome to Instant Biology by Doctor Neelabh. मैं फिर से आ गया हूं आपके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के साथ। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो Ph.D करना चाहते हैं ICAR के इंस्टीट्यूट से। ICAR की लैबोरेटरीज़ काफ़ी रिच होती हैं, काफ़ी सारे बढ़िया इक्विपमेंट्स वहाँ पे होते हैं, मतलब कहने का मतलब है इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में काफ़ी बेहतरीन लेबोरेटरीज़ होती हैं। तो ICAR ने अपने Ph.D admissions के लिए भी नोटिफिकेशन निकाला हुआ है। थोड़ी देर पहले मैंने मास्टर्स के एडमिशन के लिए नोटिफिकेशन का जिक्र किया था, उसके बारे में वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। अब मैं आगे बात करने वाला हूं कि यहाँ पे अब jrf और srf यानी कि Ph.D के लिए किस तरीके से एडमिशन होगा उसका भी नोटिफिकेशन आ चुका है। तो इस वीडियो को अगेन लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, यहाँ पे आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। तो चलिए बिना देर किए हुए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो सबसे पहले तो यहाँ पे आप ये लिंक देख लें, इस लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी दे दूंगा ताकि आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकें यहाँ पे आके। नेक्स्ट, यहाँ पे आपको फॉर्म फिल करने से पहले आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन जो Ph.D का है उसके ऊपर ज़रूर देख लें। तो ये यहाँ पे मैंने Ph.D का इन्फॉर्मेशन बुलेटिन ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन के ऊपर ICAR AICE-JRF/SRF Ph.D 2024। तो यहाँ पे देखिए jrf और srf का Ph.D admission यहाँ पे उसका जिक्र होने वाला है। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि सभी NTA के एग्जामिनेशंस का जो ब्रोचर होता है उसमें सारी डिटेल्स दी होती हैं, उसी तरीके से यहाँ पर भी दी हुई है। यहाँ पर शुरुआत में आप देख सकते हैं ये इंडेक्स है, अगर आपको डायरेक्टली किसी पेज के ऊपर जाना है तो वो उस पर जा सकते हैं, लेकिन मैं आपके लिए यहाँ पे सारे पॉइंट्स को एनोटेट कर दूंगा। नीचे स्क्रॉल करते हुए जाइए तो यहाँ पे अलग-अलग एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ की एब्रीविएशंस यहाँ पे दिए हुए हैं, तो इसको देख सकते हैं। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ के अलावा यहाँ पे बहुत सारे और एब्रीविएशंस दिए हुए हैं। यहाँ पे फ़ीस की बात करते हैं सबसे पहले तो देखिए कि ऑनलाइन सबमिशन जो फॉर्म का है वो 11/4/2024 से शुरू हुआ है और 11 मई 2024 तक चलेगा। ये लास्ट डेट अप्लाई करने की 11 मई 2024 है। फ़ीस की बात करें तो जनरल अनरिजर्व्ड कैंडिडेट्स के स्टूडेंट्स के लिए 1900 फॉर्म की फ़ीस है। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए NCL, UPS, EWS candidates के लिए 1800 है और ST, ST, PWD, third gender के लिए 975 रुपीज़ है। इसमें अगर आपके फॉर्म फिल करने के दौरान कोई गलती हो जाती है तो यहाँ पे थर्टीन्थ मई से फिफ्टींथ मई के बीच में करेक्शन विंडो भी ओपन होगी। एडमिट कार्ड्स के बारे में डिटेल में बाद में इंफॉर्मेशन दी जाएगी इनकी वेबसाइट के ऊपर। एग्जामिनेशन की डेट 29/6/2024 है। ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन 120 मिनट का यानी कि 2 घंटे का होगा। टाइमिंग वगैरह और सेंटर, डेट, शिफ्ट, ये सारी की सारी चीज़ें एडमिट कार्ड जब आप डाउनलोड करोगे तो उसमें मेंशन होंगी। अपार्ट फ्रॉम that आपके अटेम्प्टेड क्वेश्चंस कितने हैं, पेपर में आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं या प्रोविजनल आंसर कीज़ क्या क्या है, वो भी आपको NTA की वेबसाइट पे बाद में पता चल जाएगी। तो वेबसाइट की डिटेल यहाँ पे मेंशन्ड है। आपको जो रिजल्ट्स है उसके बारे में भी NTA की वेबसाइट्स पे डिटेल में बाद में पता चल जाएगा।
ऑनलाइन काउंसलिंग भी ICAR बाद में अनाउंस करेगा अपनी वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है I C R dot O R G dot in. Declaration जब रिजल्ट का हो जाएगा तो उसके बाद ये सारी की सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। अब नीचे आते हैं और डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरीके से आपको अप्लाई करना है। तो जैसे किसी भी एनटीए के फॉर्म में अप्लाई करते हैं तो ऑनलाइन अप्लाई करना है। किसी भी और तरीके से आप अप्लाई करेंगे तो उसको एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। आप अपना correct email address, mobile number को आप फिल करें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में, तो आपके Email आईडी पे और एसएमएस पे आपका एक कोड जाता है, आपको पता ही होगा। उसके बाद आपको जो भी लॉगिन करने के बाद जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म में जो डिटेल्स मांगी जा रही है उनको आपको फिल करना है। नॉर्मली जैसे बाकी फॉर्म्स में भी होता है कि यहाँ पे आपको अपना फ़ोटोग्राफ चाहिए होगा, यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर चाहिए होगा, थंब इम्प्रेशन चाहिए होगा, ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। नीचे अगर हम स्क्रॉल करते हुए जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये कौन-कौन सी चीज़ें आप एग्जामिनेशन हॉल में नहीं ले जा सकते। ये सारी चीज़ें हैं जैसे जनरल एग्जामिनेशन फॉर्म्स में दी रहती हैं। शुरुआत में एनटीए के बारे में दिया हुआ है, यहाँ पे ICAR के बारे में दिया हुआ है। अब देखते हैं जो एनटीए है has been conducting all India competitive entrance examinations for admission to UG, PG और PhD courses in agriculture universities and for awarding scholarships from 2019। तो 2019 से ये काम चल रहा है। अब यहाँ पे देखिए एक बहुत ही बड़ी एग्जामिनेशन है ये, क्योंकि यहाँ पे 72 डिफरेंट सब्जेक्ट्स में एग्जामिनेशन होगी और 89 सिटीज़ के ऊपर आप ये एग्जामिनेशन दे सकते हैं। कौन-कौन से डिसिप्लिन्स में, जैसे कि एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री, वेटनरी, ये सारे के सारे डिसिप्लिन्स जो हैं इनमें आप एग्जामिनेशन दे सकते हैं। कितनी सीट्स हैं? 30% सीट्स जो है और 100% seats doctor R P C A U Pusa और R L B C A U Jhansi. इसके अलावा I C R deemed to be university, I C R, I V R I, I A R I, C I F E, N D R I, ये सारे के सारी जगह की सीट्स जो हैं वो आप देख सकते हैं। तो देखिए 30% सीट्स जो हैं वो बाकी यूनिवर्सिटीज़, आई सी आर यूनिवर्सिटीज़ की, और 100% सीट्स जहाँ पे इन यूनिवर्सिटीज़ का जहाँ पे बात की है वो है। Not more than 40% candidates from any one state shall be admitted in, in any agriculture university. तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए कि 40% से ज़्यादा किसी एक स्टेट के कैंडिडेट्स एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में नहीं रखे जाएंगे। ठीक है, I C R, J R F, S R F, P H D shall be awarded to a limited number of candidates based on the merit. Merit के बेसिस पे सेलेक्ट किया जाएगा ऑब्वियसली। तो there is no provision for direct nomination for admission through I C R in any doctoral degree programme. अगर आप ICAR में PhD करना चाहते हैं तो आपको ये एग्जामिनेशन जो है वो क्वालिफाई करना ही पड़ेगा, ये यहाँ पे मेंशनड है। अब कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, सीट अवेलेबिलिटी कितनी है, ये सारे के सारे एनेक्जर्स में दिया हुआ है। अभी मैं उसके बारे में आगे आपसे बात करता हूँ।
नेक्स्ट अगर आप आगे बढ़ें तो एग्जामिनेशन का पैटर्न यहाँ पे मेंशन्ड है। सबसे पहले तो यहाँ पे सीबीटी यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, दो घंटे का टेस्ट होगा, टोटल मिलाकर के 120 क्वेश्चंस होंगे। ये तीन पार्ट्स में होंगे, 20 प्लस 50 प्लस 50। जो पहले 20 क्वेश्चंस होंगे वो पार्ट ए यानी कि जनरल नॉलेज, रीजनल रीजनिंग एबिलिटी के ऊपर होंगे। नेक्स्ट 50 क्वेश्चंस पार्ट बी यानी कि कोर ग्रुप के ऊपर होंगे। और उसके बाद सब्जेक्ट ऑप्टेड बाय द, यानी कि जो कोर ग्रुप, कोर ग्रुप की बात जो मैं कर रहा हूँ उसमें जो आपने Ph.D में जो सब्जेक्ट लिया होगा, चूज़ किया होगा, जिसमें आपको एग्जाम देना है, वो वाला सब्जेक्ट से क्वेश्चन पेपर बनेगा। 50 part C specialise subject opted by candidate for PhD, ये सब स्पेशलाइज सब्जेक्ट के बारे में है। यहाँ पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, चार ऑप्शंस दिए होंगे, मैक्सिमम मार्क्स 480 है, क्योंकि 80 क्वेश्चंस या 80 मार्क्स जो हैं वो पार्ट ए के हैं, 200 मार्क्स फिर पार्ट बी के हैं, 200 मार्क्स पार्ट सी के हैं। इसमें करेक्ट मार्क्स, करेक्ट क्वेश्चन करने पे 4 मार्क्स दिए जाएंगे, गलत क्वेश्चन करने पे माइनस वन। मीडियम ऑफ पेपर सिर्फ इंग्लिश रहेगा। अब यहाँ पे डिटेल में दिया हुआ है कि सबसे या सेक्शन ए में जो 20 एम सी क्यूज़ क्वेश्चंस आएंगे वो 72, अ, स्पेशलाइज सब्जेक्ट्स में कॉमन ही होंगे। तो the questions are based on general knowledge, ये जनरल नॉलेज के ऊपर तो बेस्ड हैं, बट इन, अ, एरियाज़ में, इन एरियाज़ से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट जो सेक्शन बी है वहाँ से 50 M C Q questions core group से पूछे जाएंगे। सबसेट सेक्शन सी जो है वहाँ पे 50 एम सी क्यूज़ पूछे जाएंगे on the sub specialise subject in masters degree. अब देखिए, अ, core group of for section B उसकी डिटेल्स दी हुई है। तो कोर ग्रुप का नाम यहाँ पे दिया हुआ है और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स ऑफ एग्जामिनेशन हो सकते हैं वो दिए हुए हैं। जैसे कि क्रॉप साइंस में 3 हैं, फिर क्रॉप साइंस 2 में ये हैं। इस तरीके से आप यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे जा सकते हैं और अलग-अलग, अ, जो कोर सब्जेक्ट्स है उसमें कौन-कौन से फर्दर सब्जेक्ट्स आते हैं उनको चूज़ कर सकते हैं। अब जैसे कि फिशरी साइंस में यहाँ पे फिश बायोटेक्नोलॉजी का एरिया आता है। नेक्स्ट अगर आप नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट में जाएं तो इन्वायरमेंटल साइंस का एरिया आता है। अगर आप, अ, एग्रीकल्चर साइंस में आएँ तो बायो इन्फॉर्मेटिक्स का भी एरिया आता है। तो इस तरीके से आप अपने मन के जो सब्जेक्ट्स हैं या आप, या आप कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट चाहते हैं तो वहाँ पे, यहाँ पे आकर के आप फर्दर चूज़ कर सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पे फूड प्रोसेसिंग एंड टेक्नोलॉजी का भी एरिया है। इसके अलावा वेटनरी Biochemistry, वेटनरी बायोटेक्नोलॉजी का, एनिमल बायोटेक्नोलॉजी, एनिमल Biochemistry के भी एरियाज़ हैं यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत बहुत वाइड एरिया है, जैसे कि यहाँ पे अगेन आप मॉलिक्यूलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी के भी एरियाज़ हैं। तो बहुत ही वाइड एरियाज़ में ये फैला हुआ है, आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। नीचे अगर मैं स्क्रॉल करता हुआ जाऊँ तो अगर स्टार लिखा हुआ है तो फॉर एडमिशन इंक्लूड्स, जहाँ जहाँ पे स्टार मार्क्ड है या जैसे यहाँ पे थ्री, फोर स्टार्स मार्क्ड है तो इसका मतलब हो गया फॉर एडमिशन इंक्लूड्स ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए, यानी कि veterinary extension education M V S C essential for admission होगा। अब सिलेबस क्या क्या है यहाँ पे, तो सिलेबस की डिटेल्स यहाँ पे आप क्लिक करके सिलेबस यहाँ का चेकआउट कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो ये ऑप्शन मुझसे पूछ रहा है और मुझे नए पेज के ऊपर रिडायरेक्ट कर देगा। हालांकि अभी यहाँ पे फ़िलहाल के लिए, अ, कोई भी सिलेबस का ऑप्शन देखने को नहीं मिल रहा।
नेक्स्ट आ जाइए कंडीशंस फॉर अवार्ड, जो I C R S R F की जो ये यहाँ पे एग्जामिनेशन है, किस बेसिस पे यहाँ पे आपको अवार्ड किया जाएगा। तो I C R will be, I C R S R F J R F P H D will be awarded on the basis of merit score. तो क्या आपके स्कोर था उसके बेसिस पे ही आपको यहाँ पे अलॉटमेंट किया जाएगा। अब देखिए यहाँ पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जैसी यूनिवर्सिटीज़ भी यहाँ पे एग्रीकल्चर में एडमिशन ले रहे हैं। Apart from that fellowship will be admissible to persons of Indian nationality, ये मैंने आपको बताया हुआ है। अच्छा, ये दैट दैट मीन्स यहाँ पे जब आप Ph.D करते हो तो यहाँ पे आपको fellowship भी मिलेगी, ठीक है। तो fellowship कितनी है, क्या अमाउंट है fellowship का, उसके बारे में भी अभी बात करते हैं। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है the amount of fellowship will be at the rate of thirty one thousand per month for the first and second years and thirty five thousand for the third year, ये एस आर एफ है। कंटिजेंसी ग्रांट जो है वो दस हज़ार रुपये की है। Not more than fifty percent contingency grants will be spent of purchase on books, ठीक है। ये सारी की सारी डिटेल्स हो गई। अब हम लोग अगर नीचे जाएं तो J R F P H D holders will be required to maintain a O G P A या C G P A of seven point zero out of ten at the end of each year of study. तो इसका मतलब हो गया यहाँ पे कोर्स वर्क वगैरह भी होता है तो आपके इतने परसेंट मार्क्स यहाँ पे मेंटेन होने चाहिए। रिजर्वेशन पॉलिसी के बारे में डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं। फिर आप फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पे डिटेल्स हैं। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड क्वालिफिकेशंस के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए जैसे कि अगर हम लोग general O B C, N C L, E W S candidates की बात करें तो टेन पॉइंट स्केल में six point five, nine point scale में इतना, तो ये टोटल दिया हुआ है। और S C S T P W D candidates के लिए अगर आप बात करें तो यहाँ पे पूरा दिया हुआ है। अच्छा, अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हुए जाएंगे तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखें यहाँ पे। अगर आप सब्जेक्ट ऑफ स्पेशलाइजेशन देख रहे हैं, जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग में अगर आप करना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे क्या है, तो जेनेटिक्स प्लांट ब्रीडिंग है। अब यहाँ पे जैसे कि प्लांट जेनेटिक्स रिसोर्सेज वगैरह है, तो ये यानी कि कहने का मतलब है जो फर्स्ट कॉलम है वो सब्जेक्ट ऑफ स्पेशलाइजेशन है, किस चीज़ में आप Ph.D करना चाहते हैं। और यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशंस दी हुई है कि आपकी जो क्वालिफाइंग डिग्री है वो क्या होनी चाहिए। अब अगर हम लोग यहाँ पे गौर करने जाएँ तो देखिए Biochemistry यहाँ पे अलाउ कर रखा है, ठीक है। इसके अलावा अगर मॉलिक्यूलर बायोलॉजी एंड बायोटेक्नोलॉजी में आप करना चाहते हैं तो एग्रीकल्चरल बायोटेक्नोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी या मॉलिक्यूलर बायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी को अलाउ कर रखा है। यहाँ पे देखिए माइक्रोबायोलॉजी को अलाउ कर रखा है। तो कई सारे ऑप्शंस हैं, अगर आप इसको सर्च करेंगे ठीक से तो बहुत सारी जगह पे आप एलिजिबल होंगे, क्योंकि हर जगह आजकल इंटरडिसिप्लिनरी research ही अलाउड होती है। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं वेटनरी माइक्रोबायोलॉजी में भी माइक्रोबायोलॉजी को यहाँ पे अलाउ कर रखा है, ठीक। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो इसको स्क्रॉल करते हुए आप नीचे जा सकते हैं और उसके बाद चेकआउट कर सकते हैं कि आप कौन-कौन से और एरियाज़ में एलिजिबल हैं। मैं नीचे इसको जल्दी जल्दी से स्क्रॉल करता हूँ ताकि बाकी सारी चीज़ें भी देखिए। बायोइन्फॉर्मेटिक्स भी यहाँ पे मेंशनड है।
यस, ठीक है। तो एज लिमिट की बात करें, जो 20 साल से कम एज यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, ये पॉइंट यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है। इसके बाद रजिस्ट्रेशन एंड एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करता हूँ। तो देखिए, वाइल अप्लाइंग कैंडिडेट्स को ध्यान रखना है कि वो फोर सिटीज़ को मेंशन करें। उन फोर सिटीज़ में किसी में से भी आपको एग्जामिनेशन देने का मौका मिल सकता है। एनटीए के पास राइट होगा कि वो एग्जामिनेशन सिटी जो है वो अपने हिसाब से रख सकता है। अब आ जाते हैं कि क्या तरीका है, किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना है। सबसे पहले ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपको फिल करना है, ईमेल आईडी और अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे देना होगा। उसके बाद आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है और सिस्टम जनरेटेड जो एप्लीकेशन नंबर होगा वो आपको नोट डाउन करना है। याद रखिएगा यहाँ पे कई सारे डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, फोटोग्राफ, सिग्नेचर, थंब इंप्रेशन, इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। फ़ीस का भी पेमेंट आपको करना होगा जो आप S B I, I C I C I bank payment gateway से आप कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking या यूपीआई के थ्रू। नीचे और स्क्रॉल करते जाते हैं तो यहाँ पे अगेन फ़ीस दी हुई है और यहाँ पे मेथड ऑफ पेमेंट दिया हुआ है। ठीक है, तो ये सारी बातें यहाँ पे हो गई। अब यहाँ पे देखिए एडमिट कार्ड्स के बारे में दिया हुआ है। एडमिट कार्ड जो है वो लेटर ऑन आपको पता चलेगा, आपको मिल जाएगा, यहाँ पे वेबसाइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं। कंडक्ट ऑफ एग्जामिनेशन मतलब आपको आ, किस तरीके से एग्जामिनेशन हॉल में क्या चीज़ों का ध्यान रखना है वो मेंशनड है। यहाँ अनफेयर मीन्स के बारे में मेंशनड है। नीचे आप और स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ से फिर रिजल्ट्स के बारे में मेंशनड है। तो पहले तो आप एनटीए जो है वो प्रोविजनल आंसर की को शो करेगी और उसके बाद जा कर के फाइनल रिजल्ट्स जो है वो यहाँ पे मेंशन होंगे। आपको अगर कोई क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आप क्वेश्चन को चैलेंज भी कर सकते हैं, यहाँ पर इसके बारे में भी दिया हुआ है। दो सौ रुपये पर क्वेश्चन का आप पैसे दे करके आप इसको चैलेंज कर सकते हैं। ठीक है, वापस आते हैं और डिस्कस कर लेते हैं। ये सब काउंसलिंग वगैरह तो हो ही गया, मिसलेनियस प्रोविजंस में ऐसा कुछ भी नहीं है। नीचे स्क्रॉल करते हुए जाते हैं तो अब यहाँ पे अलग-अलग स्टेट्स के बारे में दिया हुआ है, कौन-कौन सी जगहों पे एग्जामिनेशन सेंटर पड़ सकते हैं। तो बहुत सारी जगहों पे हो रहा है, तो इसका तो कोई टेंशन नहीं होना चाहिए कि आपके जगह के आसपास ये होगा कि नहीं होगा। ऑफ कोर्स बहुत चांसेस हैं कि आपके घर के आसपास ये होगा। डोमिसाइल का कोड दिया हुआ है, फॉर्म भरते समय आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी। पोस्ट ग्रेजुएशन में आपकी क्या स्ट्रीम थी उसके लिए भी यहाँ पे कोड दिया हुआ है, ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगर हम जाते हैं तो कॉलेज ऑफ पोस्ट ग्रेजुएशन उसका कोड दिया हुआ है यहाँ पे। और फिर मोड ऑफ पेमेंट के बारे में दिया हुआ है कि कितना फ़ीस आपको लग सकती है, किस नेट बैंकिंग से या क्रेडिट कार्ड से या डेबिट कार्ड से कितनी कितनी फ़ीस लग सकती है। यहाँ पे कांटेक्ट करने के लिए लिया गया है, दिया गया है कि अगर आपकी फ़ीस पेमेंट में कोई दिक्कत हो तो आप किन किन लोगों को कांटेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे दिखा हुआ है। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए, यहाँ पे फॉर्म भरने की पूरी प्रक्रिया दी हुई है, किस तरीके से आप एक एक स्टेप बाय स्टेप आप फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, तो खैर हम इसको ओमिट करते हुए आगे बढ़ते हैं और सीधे चलते हैं कि नेक्स्ट जो प्रोविजंस हैं यहाँ पे। यस, ओके, ये सारा वही है। अब देखिए यहाँ पे जो डिटेल्स दी हुई हैं कि कितने जो देखिए किस तरीके से आपका नॉर्मलाइजेशन वगैरह स्कोर होगा, procedure to be adopted for compilation of NTA scores. तो अगर आप सीखना चाहते हैं कि किस तरीके से आपका नॉर्मलाइजेशन होगा तो उसकी डिटेल्स यहाँ पे दी हुई हैं। अगेन यहाँ पे कुछ फॉर्म्स दिए हुए हैं, फिजिकली डिसेबल्ड कैंडिडेट्स को कौन से फॉर्म्स भरने हैं, अगर आप लिख नहीं सकते तो कौन से फॉर्म भरने हैं। यहाँ पे देखिए अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स के कोड्स दिए हुए हैं, ठीक है। तो इन कोड्स की ज़रूरत पड़ेगी जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो भी आपको ये कोड्स को यूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट आ जाइए, अब indicative and tentative list of universities for admission, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन लिया जाएगा। तो ये देखिए, ये पूरी list of admit list of universities है जहाँ जहाँ से एडमिशन लिया जाएगा। यहाँ पे Email ID भी दी हुई है उन यूनिवर्सिटीज़ की, आप इस पर क्लिक करके वहाँ से डिटेल उठा सकते हैं। फ़ोन नंबर भी दिया हुआ है। तो देखिए काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ में यहाँ पे एडमिशन लिया जा रहा है इसके थ्रू, आप चेकआउट कर सकते हैं। देखिए इसके बाद caste certificate, schedule caste, schedule tribe वगैरह को कौन सा फॉर्म भरना है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। तो ये सारा इधर एनेक्शर्स दिए हुए हैं या फॉर्म्स दिए हुए हैं। नीचे स्क्रॉल करते हुए जाइए, यस यहाँ पे देख सकते हैं। अगेन यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, अगर आप इन सर्विस कैंडिडेट हैं तो क्या करना है वो दिया हुआ था। नेक्स्ट स्क्रॉल करते हुए जाइए, अब यहाँ पे देखिए tentative subject and university wise seats, कितनी सीट है किस यूनिवर्सिटी में वो भी मेंशन किया हुआ है। तो काफ़ी क्लियरली चीज़ें मेंशन की हुई हैं कि किस तरीके से कौन सी यूनिवर्सिटी में या कौन सी जगह पे कितनी सीट्स बाकी हैं, कितनी सीट्स हैं सॉरी, तो आप इसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही होगी। अगर ये इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you so much, have a good day.